Hi guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 20 जून तक के सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली PDF चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। साथ ही आप गूगल प्ले स्टोर से करंट अफेयर्स फंडा ऐप को भी इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि जो भी हमारा PDF मटेरियल है जिसमें आपको करंट अफेयर्स के साथ साथ स्ट्रेटेजी के भी प्रोवाइड कराते हैं, ये सभी मटेरियल आपको हमारी करंट अफेयर्स फंडा ऐप पर ही उपलब्ध हो पाएगा। हमारे PDF कोर्स से संबंधित यदि आपका कोई भी डाउट है, कुछ भी आप पूछना चाहते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। सबसे पहले 19 जून को पढ़े गए करंट अफेयर्स क्विकली रिवाइज कर लेते हैं। जी हाँ, ये याद रखिएगा, जिन्होंने 19 जून यानी कि संडे के करंट अफेयर्स नहीं देखे हैं वो ज़रूर देख लें, क्योंकि बीच में दो दिन का गैप हो गया था, इसलिए संडे को भी आपके लिए करंट अफेयर्स हमने प्रोवाइड कराए हैं। तो डिटेल्स में आप देख लीजिएगा, यहाँ पर मैं आपको क्विक पॉइंट्स बता देता हूँ। तो इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक ने किड्स के लिए एक एक्सक्लूसिव सेविंग्स अकाउंट ओपन किया है जिसका नाम है enjoy. Theme based Bharat Gaurav train की फर्स्ट सर्विस कोयम्बटूर नॉर्थ से साईनगर शिरडी के बीच शुरू की गई है। आपको बता दें, इंडियन रेलवेज द्वारा नवंबर 2021 में ये theme based Bharat Gaurav train का ऑपरेशन लॉन्च किया गया था। अग्निपथ, जो कि आर्म्ड फोर्सेस में रिक्रूटमेंट की एक स्कीम है, इसके तहत जो युवा हैं वो चार साल तक सर्व कर सकेंगे। प्रमोद के मित्तल, इन्हें industry body cellular operators association of India का न्यू प्रेसिडेंट बनाया गया है। कर्नाटक के नए लोकायुक्त बने हैं जस्टिस भीमनगौड़ा और संगनगौड़ा पाटिल। आयोटेक वर्ल्ड एविएशन, इसको मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन द्वारा ड्रोन रूल्स 2021 के तहत फर्स्ट टाइप सर्टिफिकेट अवार्ड किया गया है। आपको जानना चाहिए, कैबिनेट ने इंडिया और यूनाइटेड नेशंस के बीच एक एग्रीमेंट को अप्रूव किया है। ये एग्रीमेंट जो यूनाइटेड नेशंस का ऑफिस है जेनेवा में, यहाँ पर जो बिल्डिंग है जिसमें इनका ऑफिस है पैलेस डेस नेशंस, यहाँ पर वे फाइंडिंग एप्लीकेशन को यूज़ करने से संबंधित है। 19 जून को international day for the elimination of sexual violence in conflict observe किया जाता है। आपको जानना चाहिए, उड़ीसा से भारत ने Prithvi two short range ballistic missile का जो है नाइट लॉन्च यहाँ पर टेस्ट किया है। आपको जानना चाहिए, first ever sports authority of India का जो स्क्वैश कोर्ट्स है इसको मेजर ध्यानचंद स्टेडियम न्यू दिल्ली में इनोग्रेट किया गया है। ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स ने non electric cooling cabinet made of clay के लिए इंडियन स्टैंडर्ड डेवलप किया है। यह है I S one seven six nine three two zero two two.
अगर हम बात करें latest Burgundy private Hurun India 500 special report की, तो भारत की जो मोस्ट वैल्यूएबल कंपनी है ये रिलायंस इंडस्ट्रीज़ है। और इस रिपोर्ट की अगर हम बात करें जो इंडिया की मोस्ट वैल्यूएबल अनलिस्टेड कंपनी है वो है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया। आपको जानना चाहिए चेन्नई फोर्टी फोर्थ चेस ओलंपियाड को होस्ट करेगा 28 जुलाई से 10 अगस्त के बीच में। National centre for medium range weather forecasting, इसने एक एमओयू साइन किया है इंडियन नेवी के साथ for cooperation on numerical model based applications in meteorology and oceanology. आपको जानना चाहिए फर्स्ट एवर पहला India European Union security and defence consultations ये ब्रुसेल्स बेल्जियम में संपन्न हुआ। श्रीलंका के एंजेलो मैथ्यूज और पाकिस्तान की जो डेब्यूटेंट स्पिन सेंसेशन है तूबा हसन, इन्हें ICC player of the month for May चुना गया है। चलिए अब 20 जून तक के सभी महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स देख लेते हैं। Which country hosted the eighth global conference of young parliamentarians? युवा सांसदों के आठवें वैश्विक सम्मेलन की मेजबानी किस देश ने की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा इजिप्ट। तो इजिप्ट ने जो यहाँ पर शर्म एल शेख जगह है, यहाँ पर eighth global conference of young parliamentarians इसको होस्ट किया है। आपको जानना चाहिए दो दिन की conference jointly house of representatives and inter parliamentary union IPU के द्वारा ऑर्गेनाइज की गई थी। अब महत्वपूर्ण क्वेश्चन ये बनता है कि भारत की ओर से यहाँ पर किसने पार्टिसिपेट किया, तो देखिए नागालैंड की फर्स्ट वुमेन एमपी जो कि राज्यसभा में इलेक्ट हुई हैं, इनका नाम है एस फांगोन कोन्याक। इन्होंने इस कॉन्फ्रेंस में भारत को रिप्रेजेंट किया है। तो ये भी अपने आप में ही एक क्वेश्चन है एक अलग कि नागालैंड की फर्स्ट वुमेन एमपी कौन है जो राज्यसभा में इलेक्ट हुई हैं, तो ये भी आप याद रखिएगा। Rabab Fatima has been appointed as the Under Secretary General of the United Nations. She is the permanent representative of which country to the United Nations? Rabab Fatima को संयुक्त राष्ट्र के अपर महासचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। वह संयुक्त राष्ट्र में किस देश की स्थायी प्रतिनिधि हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा बांग्लादेश। तो एम्बेसडर हैं रबाब फातिमा और ये परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव हैं बांग्लादेश की यूनाइटेड नेशंस में। इनको अंडर सेक्रेटरी जनरल अपॉइंट किया गया है यूनाइटेड नेशंस में। और साथ ही ये जो लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, लैंडलॉक डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं और स्मॉल आइलैंड डेवलपिंग स्टेट्स हैं, इन सभी की हाई रिप्रेजेंटेटिव्स यूनाइटेड नेशंस में रहेंगी। ये सक्सीड कर रही हैं जमैका की कोर्टेनी रेट्री को।
The government has appointed Anand Mahindra, Pankaj R Patel, Venu Srinivasan and Ravindra H Dholakia to the RBI Central Board. The nominations have been made for how many years? सरकार ने आनंद महिंद्रा, पंकज आर पटेल, वेणु श्रीनिवासन और रविंद्र एच ढोलकिया को आरबीआई केंद्रीय बोर्ड में नियुक्त किया है। कितने वर्षों के लिए इनका ये नामांकन किया गया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा, 4 इयर्स। तो देखिए गवर्नमेंट ने जो ये सभी हैं industrialist Anand Mahindra, Pankaj R Patel, Venu Srinivasan और ये आईआईएम अहमदाबाद के प्रोफेसर रविंद्र एच ढोलकिया, इनको नॉन ऑफिशियल डायरेक्टर्स अपॉइंट किया है central board of the reserve bank में, और इनकी जो ये नियुक्ति है ये 4 साल के लिए की गई है। Javelin ace Neeraj Chopra won the gold medal at the Corten Games held in which country? Javelin खिलाड़ी नीरज चोपड़ा ने किस देश में आयोजित कोर्टेन खेलों में स्वर्ण पदक जीता? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा, फिनलैंड। सिंस ये क्वेश्चन नीरज चोपड़ा से संबंधित है, आपके आगामी जो एग्जाम होने वाले हैं उनमें महत्वपूर्ण बन जाता है। तो ओलंपिक चैंपियन आप सभी जानते हैं नीरज चोपड़ा के बारे में, इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है जेवलिन थ्रो इवेंट में, कहाँ पर? जो कॉर्टेन गेम्स चल रहे हैं फिनलैंड में। और जो रेनिंग वर्ल्ड चैंपियन है एंडरसन पीटर्स ऑफ ग्रेनेडा, इनको इन्होंने हराया है। तो इन्होंने अपना जो ओपनिंग थ्रो फेंका वही 86.69 मीटर का फेंका, जो कि इनके लिए विजेता थ्रो साबित हुआ। साथ ही इसी हफ्ते के शुरुआत में आपको जानना चाहिए इन्होंने अपना नेशनल रिकॉर्ड भी ब्रेक किया। तो ये गेम्स थे पावो नुर्मी गेम्स तुर्कू फिनलैंड में ही, यहाँ पर इन्होंने सिल्वर मेडल जीता। तो इन्होंने जो थ्रो फेंका था वो 89.30 मीटर का फेंका था और इनका जो प्रीवियस नेशनल रिकॉर्ड है 88.07 मीटर का, इसको इन्होंने जो है तोड़ दिया। तो दोनों महत्वपूर्ण है, ये आप याद रखें। Governor of which state presented the honorary doctor of literature on industrialist and philanthropist Ratan Tata? किस राज्य के राज्यपाल ने उद्योगपति रतन टाटा को साहित्य के मानद डॉक्टर उपाधि से सम्मानित किया? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा, महाराष्ट्र। तो industrialist and philanthropist Ratan Tata, इनको राजभवन मुंबई में जो महाराष्ट्र के गवर्नर है भगत सिंह कोश्यारी, इनके द्वारा honorary doctor of literature provide कराया गया है या अवार्ड अवार्डेड किया गया है। आपको जानना चाहिए जो ऑनररी डॉक्टरेट है ये मिस्टर रतन टाटा को प्रेजेंट किया गया first special convocation of HSNC university में। साथ ही राजभवन से संबंधित हमने हाल ही में ये पढ़ा था कि पीएम नरेंद्र मोदी ने जो राजभवन है मुंबई में, यहाँ पर जलभूषण बिल्डिंग को जो है इनोग्रेट किया है।
The Uttar Pradesh Expressways Industrial Development Authority UPEIDA has collaborated with State Bank of India, Bank of Baroda, Punjab National Bank and which All India Financial Institution to boost investment in Uttar Pradesh. Uttar Pradesh expressway औद्योगिक विकास प्राधिकरण ने भारतीय State Bank, Bank of Baroda, Punjab National Bank और किस अखिल भारतीय वित्तीय संस्थान के साथ यूपी में निवेश को बढ़ावा देने के लिए सहयोग किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा, Small Industries Development Bank of India, SIDBI. तो देखिए जो यूपी डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉरिडोर में जो इन्वेस्टर्स हैं तो उनको सपोर्ट प्रोवाइड कराने के लिए Uttar Pradesh Expressways Industrial Development Authority ने तीन मेजर नेशनलाइज्ड बैंक जो हमारे देश के, State Bank of India, Bank of Baroda and Punjab National Bank, साथ साथ जो Small Industry Development Bank of India है इनके साथ करार किया है। तो इसमें क्या होगा, जो भी इन्वेस्टर्स हैं जो Uttar Pradesh defence industrial corridors में जो है इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो उनको फाइनेंशियल असिस्टेंस यहाँ पर प्रोवाइड कराई जाएगी। साथ ही इस तरह के उनके लिए प्रोविज़न होंगे कि जो उनको बिजनेस करने में आसानी हो। World Refugee Day is observed on which day? विश्व शरणार्थी दिवस किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा, जून ट्वेंटी। साल 2001 में यूनाइटेड नेशंस ने डिसाइड किया कि जू 20 जून को हर साल वर्ल्ड रिफ्यूजी डे मनाया जाएगा। और ये किस वजह से मनाया जाता है? 1951 रिफ्यूजी कन्वेंशन जो हुआ था उसके 50 इयर्स पूरे हो गए थे, उसी उपलक्ष्य में ये डिक्लेयर किया गया था। बाकी आपको जानना चाहिए कि हर साल United Nations High Commissioner for Refugees ये थीम भी सेट करता है वर्ल्ड रिफ्यूजी डे का, और इस बार थीम है whoever wherever whenever everyone has the right to seek safety. The Competition Commission of India approved acquisition of up to 24.98% shareholding of IIFL Wealth Management Limited by which company? पूछ रहा है कि भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग ने किस कंपनी द्वारा IIFL वेल्थ मैनेजमेंट लिमिटेड की 24.98% तक हिस्सेदारी की अधिग्रहण को मंजूरी दी है। ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा, बेसी बीसी एशिया इन्वेस्टमेंट लिमिटेड। तो देखिए Competition Commission of India CCI आप जानते हैं, तो इसने जो IIFL वेल्थ मैनेजमेंट लिमिटेड है इसमें 24.98% शेयर एक्वायर करने की अनुमति दे दी है। किसको? बीसी एशिया इन्वेस्टमेंट लिमिटेड को। आपको बता दें जो बीसी एशिया है ये एक इन्वेस्टमेंट होल्डिंग कंपनी है and it is incorporated under the laws of Mauritius. साथ ही एक और अप्रूवल यहाँ पर दिया है कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया ने, ये दिया है कि एयर एशिया इंडिया में entire share holding Air India जो है एक्वायर कर सकता है, इसकी अप्रूवल भी यहाँ पर दी गई है।
Name the Indian weight lifter who won a gold medal at the 2022 IWF Youth World Championships in Mexico. उस भारतीय भारोत्तोलक का नाम बताइए जिसने मैक्सिको में 2022 IWF युवा विश्व चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता है। ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा, गुरु नायडू सनापति। तो भारत के गुरु नायडू सनापति ने गोल्ड मेडल जीता है कहाँ पर? 2022 IWF youth world championship जो कि मैक्सिको में हुई है। तो इन्होंने टोटल 230 केजी यहाँ पर लिफ्ट किया है और इनकी वेट कैटेगरी 55 केजी की रही है। इन्हीं के साथ साथ सौम्या एस दालवी ने ब्रॉन्ज मेडल भी जीता और सिल्वर मेडल भी जीता। साथ ही आकांक्षा किशोर व्यवहारे इन्होंने सिल्वर मेडल जीता। विजय प्रजापति ने भी सिल्वर मेडल जीता है। Who won the men's title at 2022 Indonesia Masters badminton tournament, जिसे आप दाइहत्सु इंडोनेशिया मास्टर्स भी कहते हैं। तो 2022 इंडोनेशिया मास्टर्स बैडमिंटन टूर्नामेंट में पुरुषों का खिताब जीता है विक्टर एक्सेलसेन ने। तो देखिए ये आपका जो 2022 इंडोनेशिया मास्टर्स बैडमिंटन टूर्नामेंट है ये आपका जकार्ता इंडोनेशिया में हुआ है और men's singles title Victor Axelsen ने जीता है, डेनमार्क के हैं, याद रखिएगा इनकी कंट्री पूछ ली जाती है। विमेंस सिंगल्स जीता है चाइना के शेन यूफेई ने। मेंस डबल्स आप देख सकते हैं यहाँ पर फजर अल्फियान एंड मोहम्मद रियान आर्डियांडो। इसी तरह से आप वीमेंस डबल्स भी देख सकते हैं और मिक्स डबल्स भी देख सकते हैं। Rahul Srivastava P of which state has become India seventy fourth grand master? किस राज्य के राहुल श्रीवास्तव पी भारत के चौहत्तरवें ग्रैंड मास्टर बन गए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर यहाँ पर जो है स्टेट के नाम आने थे। अच्छा अच्छा ये पता क्या हुआ, पहले मैं क्वेश्चन बना रहा था इस तरह से कि who has become India seventy fourth grand master, तो मैंने ये ऑप्शन बनाए, उसके बाद फिर मैंने क्वेश्चन चेंज कर दिया कि थोड़ा उससे पूछते हैं कि स्टेट का पूछ लेते हैं, पर मैं यहाँ पर ऑप्शन चेंज करना भूल गया। कोई बात नहीं, आप चाहे इसको इस तरह से देख लें कि who has become, बाकी PDF में मैं इसको सही कर दूंगा, ठीक है। ये क्वेश्चन पहले मैं इस तरह से बना रहा था कि कौन बने हैं, फिर मैंने सोचा कि इस तरह से बनाता हूँ कि किसी स्टेट से हैं। चलिए खैर कोई बात नहीं। देखिए राहुल श्रीवास्तव पी ये तेलंगाना से हैं, ये इंडिया के सेवेंटी फोर्थ ग्रैंड मास्टर बन गए हैं। कैसे बने हैं? क्योंकि इन्होंने जो 2500 जो ईरो पॉइंट्स होते हैं उनको ब्रेक कर दिया है, यानी कि उनसे ज़्यादा की रेटिंग इन्होंने मिल गई है। ये कारनामा इन्होंने कहाँ पर किया? नाइन्थ कैटोलिका चेस फेस्टिवल 2022 जो कि इटली में हुआ है। अब देखिए अगर ग्रैंड मास्टर बनना होता है तो तीन ग्रैंड मास्टर नॉर्म्स होते हैं, तीन शर्तें होती हैं, उनको पूरा करने होते हैं, साथ ही जो 2500 इलो पॉइंट्स होते हैं वहाँ तक भी पहुँचना होता है।
Name the only Indian umpire who was retained in the 11 member ICC elite panel of umpires. उस एकमात्र भारतीय अंपायर का नाम बताइए जिन्हें अंपायरों के 11 सदस्य आईसीसी एलिट पैनल में बरकरार रखा गया है। ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा नितिन मेनन। तो देखिए इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने जो भारत के नितिन मेनन हैं इनको आईसीसी एलिट पैनल में रिटेन किया है। साथ ही इस मंथ के लास्ट में जो श्रीलंका में जो सीरीज़ होने वाली है वहाँ पर ये न्यूट्रल एम्पायर के रूप में भी कार्य करते दिखेंगे, अपनी सेवा देते दिखेंगे। और ये इंदौर से हैं, इकलौते इंडियन अंपायर हैं जो कि 11 member elite panel of umpires में इंक्लूडेड हैं। Name the Indian American person who has been appointed as the CEO of Verizon Business. उस भारतीय अमेरिकी व्यक्ति का नाम बताइए जिसे वेरिजोन बिजनेस का सीईओ नियुक्त किया गया। ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा सौम्य नारायण संपत। तो इंडियन अमेरिकन है ये सौम्य नारायण संपत और ये वेरिजोन बिजनेस के सीईओ नियुक्त किए गए हैं। और ये डायरेक्टली जो वेरिजोन के चेयरमैन एंड सीईओ हैं हैंस वेस्टबर्ग, इनको रिपोर्ट करेंगे। What does NTAGI, a panel advising the Indian government, stand for? Bharat सरकार को सलाह देने वाला पैनल NTAGI का क्या अर्थ है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा National Technical Advisory Group on Immunization. इस तरह क्वेश्चन भी पूछ लेते हैं कि जी का मतलब क्या है यहाँ पर, कि एक एडवाइजरी पैनल है इसमें जी का मतलब बताइए या फिर इसमें ए का मतलब बताइए, इस तरह से पूछ लेते हैं क्योंकि न्यूज़ में रहता है ये पैनल। तो देखिए NTAGI का मतलब होता है National Technical Advisory Group on Immunization. तो ये जो गवर्नमेंट एडवाइजरी पैनल है इसकी हाल ही में मीटिंग हुई है और इन्होंने 6 से 12 एज ग्रुप जो है इसमें कोवैक्सीन और कोर्बेवैक्स वैक्सीन का जो डेटा है उसको रिव्यू किया है। साथ ही ये भी कहा है कि जो गैप है सेकेंड डोज और प्रिकॉशन डोज के बीच में उसको 9 मंथ से घटाकर 6 मंथ कर देना चाहिए। Which company will invest 5 lakh US dollar in partnership with UN Women to advance women's economic empowerment in Asia and the Pacific? Asia और प्रशांत क्षेत्र में महिलाओं के आर्थिक सशक्तिकरण को आगे बढ़ाने के लिए कौन सी कंपनी संयुक्त राष्ट्र महिला के साथ साझेदारी में 5 लाख अमेरिकी डॉलर का निवेश करेगी? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन सी है लिंक्डइन। तो यहाँ पर लिंक्डइन जो कि वर्ल्ड की लार्जेस्ट प्रोफेशनल नेटवर्क है, इसने यूएन वुमेन के साथ पार्टनरशिप की है, जिसके तहत ये वीमेंस की जो इकोनॉमिक एम्पावरमेंट है उसको एडवांस करने के लिए, उसको बढ़ाने के लिए 5 लाख यूएस डॉलर यानी कि 3.88 करोड़ रुपीस का इन्वेस्टमेंट करेगी। और पायलट बेसिस पर इसने महाराष्ट्र में इसको प्रोजेक्ट को लॉन्च करेगी, जहां पर 2000 वीमेन को जो है कैरियर बिल्डिंग अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड कराई जाएंगी through job fairs, mentoring sessions and peer to peer networks.
साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए लिंक्डइन के संबंधित एक और करंट अफेयर जो हमने फरवरी के महीने में पढ़ा था कि लिंक्डइन ने क्रिएटर एक्सेलरेटर प्रोग्राम लॉन्च किया है इंडिया में। बाकी लिंक्डइन के बारे में आप जानते हैं, हेडक्वार्टर्स कैलिफोर्निया यूनाइटेड स्टेट्स में है, सीईओ है Ryan Roslansky. Which country has blocked India's proposal to list to list Lashkar-e-Taiba Jamaat ul Dawa deputy chief Abdul Rahman Makki as UN Security Council designated terrorist? पूछ रहे हैं कि किस देश ने लश्कर ए तैयबा जमात उल दावा के पर उप प्रमुख अब्दुल रहमान मक्की को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद द्वारा नामित आतंकवादी के रूप में सूचीबद्ध सूचीबद्ध करने के प्रस्ताव करने के भारत के प्रस्ताव को रोक दिया है। ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन बी है चाइना। तो देखिए भारत ने चाइना को स्लैम किया है, स्लैम मतलब क्रिटिसाइज किया है, खरी खोटी सुनाई है, इस तरह से बोलते हैं स्लैम को, है ना। तो क्यों स्लैम किया है? क्योंकि जो लश्कर ए ताइबा है, जमात उद दावा है, इसके जो डिप्टी चीफ है ये अब्दुल रहमान मक्की, तो इसको UN Security Council designated terrorist यहाँ पर घोषित करने के लिए भारत ने जो प्रपोजल रखा था उसको चाइना ने ब्लॉक कर दिया है। आपको बता दें जो छब्बीस ग्यारह मुंबई छब्बीस ग्यारह अटैक मास्टरमाइंड है हाफिज सईद, उसका ये रिलेटिव है। प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के आंसर अब देखेंगे। What is the full form of SIPRI? So Stockholm International Peace Research Institute इसकी फुल फॉर्म होती है। In which continent is the Dead Sea located? सही आंसर इसका है एशिया, साउथ वेस्टर्न एशिया में और इसराइल एंड जॉर्डन के बीच में है। आप यहाँ इसकी वीडियोस देखिएगा यूट्यूब पर, काफ़ी बहुत अच्छी वीडियोस हैं, लोग इसमें तैरते हैं क्योंकि डेड सी है ना और काफ़ी साल्टी है, आप सभी जानते हैं साल्ट वाटर है, तो कई लोगों ने बनाई है। आपको साल्ट की इतनी बड़ी बड़ी बहुत बड़ी बड़ी जो है परतें देखने के लिए इसमें मिलेंगी, देखिएगा आप। The World Beneath His Feet is a biography of which person? Pullela Gopichand badminton player रह चुके हैं। Which agency organised national outreach meet for the second edition of the Atal India Atal New India Challenge at the International Centre Goa? Answer is Atal Innovation Mission, NITI Aayog. तो जहाँ भी अटल दिखे इसका मतलब नीति आयोग से संबंधित है। अंतिम क्वेश्चन हमने पूछा था, Union Home and Cooperation Minister Amit Shah inaugurate the National Tribal Research Institute University. Answer is New Delhi. और आप में से कई स्टूडेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहिए। चलिए आज के असाइनमेंट क्वेश्चंस देखेंगे। When was the National Security Act enacted? Patagonian Desert is located in which country? महत्वपूर्ण है ये। What was the theme for Biotech Startup Expo 2022? Name the Indo-Bangladesh bilateral joint military exercise that was concluded at Jessore military station, Bangladesh. और अंतिम क्वेश्चन है, a new species of the venomous snake, इसका नाम है ट्राई मेरीसुरस मयाई या फिर Maya's pit viper was discovered by a team of herpetologist in which state. अच्छा, जो वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन आता है ना, उसमें भी ये, ये टर्म यूज की जाती है, हर्पेटोलॉजिस्ट। तो देखिएगा क्या मतलब होता है इसका। वैसे तो आप समझ गए होंगे क्वेश्चन से क्या मतलब है इसका, फिर भी आप इसको नोट डाउन नोट डाउन जरूर कर लीजिएगा। जो जिन एग्जाम्स में वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन आता है उसमें पूछ लिया जाता है। तो पांचों क्वेश्चंस के आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो वो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। साथ ही current affairs funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विज हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें और अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट के साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें। आज का इस सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thank you guys.